कि हैुआ है है यूटुब चैनल तो सभी का स्वागत है और आज हम शुरू करने जा रहे हैं डिजिटल इलेक्टानिक्स आला की आप इंट्रोड़क्शन देख सकते हैं, Digital Electronics का इंट्रोड़क्शन देख सकते हैं, तो फर्स्ट चेप्टर मेरा क्या है, Number System, यहनी संख्या पद्धत, यह थार्ड समेस्टर Electrical के इस्टुटेंट पढ़ते हैं, Digital Electronics को और इसमें दू ट्रेड और जूट जाता है, Electronics Engineering and CES, यहनी की Computer Science, यह दोनों ट्रेड के इस्टुडेंट इसको इस्टुटी कर सकते हैं, तो सबसे बाल हम Electrical Position को खतम करेंगे, जो कि 8 चेप्टर पढ़ना है, उसके बाद जो चेप्टर बचेगा, वह बाद में Electrical Position को खतम करने के बाद, Electronics and CES को खतम करेंगे, तो आज हम सुरू करेंगे क्या Number System, Number System पढ़ेंगे, इसमें हम क्या पढ़ेंगे, चार टाइप के Number System होते हैं, उसको पढ़ेंगे, कौन कौन सा Number System पढ़ेंगे, इसको पढ़ेंगे बहुत बेसिक से, अराम से, और इनका आपस में Conversion पढ़ेंगे, इन Number System का आपस में क्या करेंगे, Conversion में पढ़ेंगे, जैसे, डेसिमल को बाइनरी में बदलना, बाइनरी को डेसिमल, डेसिमल को आक्टल, आक्टल को डेसिमल, ऐसे आपस में क्या करेंगे, इस Number System का Conversion पढ़ेंगे, तो सबसे पहले हम जान लेते हैं Number System का Definition, उसके बाद आगे पढ़ेंगे, तो देख यह Number System क्या होता है, हाडवेयर या सफ्ट्वेयर, किसी भी हाडवेयर और सफ्ट्वेयर या इलेक्टानिक सर्कीट वह कंप्यूटर को लंग्वेज को आपस में मिला कर बनाया गया है, किसी भी हाडवेयर और सफ्ट्वेयर इलेक्टानिक सर्कीट लाइक कंप्यूटर के लंग्वेज को आपस में कंबाइंड या मिलाकर बनाया गया है, यह Number System चार प्रका से अफ्रेट किया जाते हैं, चार प्रका से कौन-कौन पहला देख लेते हैं, Number System चार प्रका से होते हैं, ठीक न, आप लोग डिफिनेशन लिख लेजिएगा क्या किसी हाडवेयर सफ्ट्वेयर या इलेक्टानिक सर्कीट जैसे कंप्यूटर के लंग्वेज को आपस में मिलाकर बनाया जाता है, एक चार प्रका से होते हैं, पहला क्या होता मेरा, डेसिमल नंबर सिस्टम, क्या होता है, डेसिमल नंबर सिस्टम, सिकेंड क्या होता है, बाइनरी नंबर सिस्टम, थर्ड क्या होता मेरा, आक्टल नंबर सिस्टम, और फोर्थ मेरा क्या होता है, हेक्सा, डेसिमल नंबर सि एकसा decimal number system, तो यही है, चार प्रकार का number system, यही हम पढ़ेंगे, और पहला हम क्या शुरू करेंगे, decimal number system, क्या, decimal number system, देखिया, पहला मेरा कौन सा number system है, decimal number system, decimal number system, यही पढ़ेंगे, और इस number system, decimal number system को शुरू करने से पहले, एक हम table बनाते हैं, इसको देख लिजेगा, यहाँ पर लिखते हैं, number system, इसको शुरू करने से पहले, पहले एक table है, number system, यहाँ पर लिखते हैं, symbol, और यहाँ पर लिखते हैं, redix या base, redix या base, अभी बताते हैं, redix या base, क्या होता है, देखिया, दिख रहा है, यहाँ, देख लेते हैं, हाँ, चलिया, number system, symbol, redix या base, इसको जाल लेता है, number system, decimal number system, कौन सा, decimal number system, यानि कि हम dn लिख रहा है, decimal number system, ठेक है, dn लिखा है, इसमें decimal number system में, 0 से 9 तक आएगा, यानि कि 10, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, यह हमारा कितना number system हुआ, 10 हुआ, decimal, यानि कि deck आ रहा है, यानि कि 10, और रेडिक्स, रेडिक्स इसका क्या होगा, रेडिक्स मेरा होगा, 10, यक्स ऐसे लिख देंगे, यक्स यानि कि decimal number system को रिपर्जेंट कर रहा है, और 10, रेडिक्स को, रेडिक्स या बेस क्या होते है, रेडिक्स बेस, उस number system की digit की संख्या को रिपर्जेंट करता है, जैसे decimal में 10, 10, 10, 10 डिजिट है, तो रेडिक्स मेरा क्या होगा, रेडिक्स मेरा क्या होगा, और यही था रेडिक्स या बेस, इसको समझ चुके होगा आप लोग, उसके बाद क्या है, है, बाइनरी number system यानि बाइनरी number system, इसमें दो ही अंका आइगा, 01 इसका रेडिक्स क्या होगा, तू होगा, क्योंगा डेडिक्स या बेस, वही होता है, जो number system की digit को रिपरजेंट काता है, बैंद रेडिक्स मेरा क्या होगा, दो होगा, उसके बाद आक्दल थो फो फाइब लागे गेल के पंदर्य राट्र इंध्टी फॉर फाइब दोन्हसे है इक्स वाइब जुआ रिक्स होगा इसमिल नमबर शिश्ट्म 30 40 50 आप देखिए 1 यहां भी तो 1 0 यानिकि यहां नंबर क्या हो रहा है रिपीट हो रहा है तिस रिपीट हो रहा है तो रिपीट से क्या होगा हमको confusion होगे तिसलिए 10 को हम क्या कहेंगे यह कहेंगे 20 को B, बारे को C, 13 को D, 15 को E, 14 को E और 15 को F यानिकि 10 को A, 20 को B, बारे को C, 13 को D, 14 को E, 15 को F तो साही दीख नहिव carry a. चैनके इतना note करें hexadecimal हम उबबता दे रहा है एतना ताब को समझ आ रहा है। साहाद आपको दीख नहियृ हा correspond ツर्साइभर रहा था उसके बादेसिमल नमबर समझेंगे उसमें रेडिक्स भीस आएगा आपको नहीं होगा देखिए एक्साटेसिमल नमबर क्या होते हैं इसमें जीरो से कितना आएंगे पंदरें आएंगे कितना आएंगे एक्साटेसिमल नमबर में शोले नमबर हो गया तो जीरो वन टू थी फोर फाइव सीच सेवर एट नाइन उसके बाद 10 11 12 13 14 15 आप देखें इसका रेडिक्स कितना आता है रेडिक्स वही वहता है उस नमबर सिस्टम के डिजिट की संख्या को परदासित कहता है रेडिक्स तो दिए जिरो वन टू थारी यहां पर क्या हो रहा है रिपेट हो रहा है तो को वह सक्ता है कि य servers को दूर के लिए हम100 को क्या उलेंगे माद 10 वोलेंगे तेरे को D, E, F यहनि कि इस नंबर सिस्टम को लिखना चाहे है तो लिख सकते हैं Xrdismal Number System को 0 से 9 और A से F तक, 0 से 9 और A से F तक लिख सकता है, तो यह तो Number System आपको पता चल गया होगा सब्सक्राइब में किएㅋㅋ अब हम शुरू करते हैं पहलानमब सिस्टम अपना कौह मेöglich सब्सक्रायों कॉया है देसिमल नंबर सिस्टम रहे हैं बहुत रहते हैं आपको एक विडावट नहीं होगा देखिए डेसिमल क्या है डेसिमल क्या लिखा है है यहां देख लिखा नो इतना ही पढ़िए यह कि अधिट फड़ीफिर को देजिए तो कि एंधिग का मतलब क्या होता तेन होता है का मतलब 10 होता है आप फमिशटी में पढ़ होंगए दे का मतलब किया होता है तेन होता लिंकि 3 होट हाउ तो डेशिमल नंबर सिस्टम यानि की इसमे नंबर सिस्टम कितने सेれं कितना धुवच्ट होंगे लिख सकते हैं यह काफी प्राचीन भासा है यह काफी प्राचीन भासा है क्योंकि इसको लोग ना पहले अंगलियों के साहरे दस फिंगर होते हैं उसे काउंट करते हैं लेकिन आज के समय में एक डाइरेक्ट यूज नहीं होता है ले समय हमारा किया होगा पुर्ण सिस्टम डीटली हो तो आज के समय इस नंबर सिंट्टम जो देसिमल नंबर सिस्टम इसका डायरेक्ट यूज नहीं होता है उच्चे ढूशन पहले उनकी फिसस्टम में क्या होता है वाइनरी तेसिमल नमबर सिस्टम का प्रिफिनेश लिग सकता है हम बोल दिया है इसमें नंबर चो होंगे 10 होंगे 0 1 2 3 4 5 4 5 6 7 8 9 और कितना होगा 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ठैने सबसे इस मां सबसे चोटी संख्या देखने क्या है क्या निवा कि सबसे बड़ी संख्या गार्ब भी wrong वही होटाए नंबर स्फट्पम है डिजट की संख्या को परद्दे सिद करता है कितना डिजट्टे टोटल दास है तुमारा रेटिक्स कितना हुआ थेन हुआ कितना हुआ था तो सिंपल था अब इसके मी विए ओन करता हैं किसी ओन सिटम में कर सकता है है तू देखिए है यहां है अब किस्टन आ गया क्या थिए पूंबर में राखिया धिशित्व जीर ऑफरton करना चाहें तो कैसे करेंगे भी सेवे नेट काटेल और कैसे लिख सकते हैं सेवे जीरो फाइव यह ऐसा यह यह देसिमल नंबर में आजाएंगे अब देखते हैं बाइनेरी नंबर सिस्टम पहले हम नंबर सिस्टम को क्या करेंगे खतम करेंगे करने हम नंबर सिस्टम को क्कुष घंगे उसके बाद कर किलेंगे चार नंबर शियुक्तम उपाले इसन सहीद खतम करेंगे उसके बाद इसका conversion पढ़ेंगे तब बन युज म्लिमेंट टू का कंप्लिमेंट पढ़ेंगे और हमारा चेप्टर फीनीश हो जाएगा तब शिखेंट मेरा क्या है बाइनरी नमबर siしたam binary नमबर सिस्टम क्या होता है बाइनरी नमबर सिस्टम जो होते है यह रहे गाई इस उपनें चो जो होता है इस मालेस्ट नमब़ चाह टाइब का नमबर सिष्टम है उसमें सबसेट नमबर कोई रहेगा तो रहेगा जीरो उसी प्रकार फिर करते का नमबर लेकि यह हमारा क्या है लाग जेस्ट नमबर भार ठीक है और एडिक्स क्या होगा रेडिक्स मेरा क्या होगा दो होगा जे डिक्स कितना होगा दो होगा अब क्या जदे बड़ी संख्या पूछे बड़ी संख्या एक दिख रहा है दिख आपको यह निकालना हो बड़ी संख्या का एक फर्मूला होती है बड़ी संख्या निकालने के लिए आप रेडिक्स में स च्रब करें पेए डीक्स में से वन खटा दरेंगे ठीप वाण को घम चुन निकलेगा बदी संख्या एडीक्स मेरा 2 में चाहिए 1 होगा यानि कि वहीं मेरा क्या होगा बड़ी संख्या होगा रेजैने कि वाशा नंबर वही लिखना है definition में ज्यादा कुछ बाहर का लिखने नहीं होते हैं इसमें दो वंक होते हैं यानिकी 01 01 जिसे हम binary number system कहते हैं जिसे हम binary number system कहते हैं ठीक है और computer calculator में इसी binary number system के अधार पर calculation किया जाता है computer या mobile जैसे आप चीज में मुझे देख रहे हैं उसमें calculator होगा और वी electronic device है उसमें calculation किया जाता है binary number system के अनुसार किया जाता है जब हम gate पढ़ाएंगे तब देखेंगे तब आपको 3 लिखना होता है तो 0 11 लिखेंगे 011 लिखेंगे चार लिखना हो तो 100 लिखेंगे टू लिखना हो तो क्या लिखेंगे यह दिजिट नंबर पर हमारा एल्यक्त डचर्टनिक डिवायस अज किसमें वर्क करती है यानि कि इस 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 टिजिट नंबर पर यानि कि 40 पर जिसे हम टीजिटन सिंगनल भी बोलता है यहीं साद बानेरी नंबर कुछ नाइक था इसे इसमें दोंक होते हैं 01 का 01 होता है इस इस डिजट क्या करते है, बारी नमबव सिस्टम करता है, और आज कमें चु र्कॉंटर हुआ गया करता है अब देख लेता है기 देते हैं but सेन आक्टल नॉमब सिस्टम ठीक है तीसरा में रखे आ है आक्टल नॉमब सिस्टम अ अबद के मतलब 8 होता है यहनली कि इसमें 8 नॉमब रहेंगे कहां से 0 से 7 तक 0 1 2 3 4 5 6 7 इसमें 8 नमबर सिस्टम रहेंगे कितने 8 सबसे चोटी संख्या क्या होगी जीरो सबसे बड़ी साथ होगी यदि बड़ी हमें नहीं पता है तो क्या करेंगे बड़ी बड़ी संख्या निकालने के लिए कि पीछे बताए थे रेटिक्स में सम एक माइनस कर देंगे त हुआ इसमें mm नमबर शंख्या न आठ नमबर होती है जो 0 7 तक होती है इसमें बड़ी संख्या से और चोटी संख्या 0 नुंश्टम आए ऊसका कने बतांगे इसका अग्ला नका बचार्य रन दिविनेस नहीं 사1 डीशिमल नमबर सिस्टम कि किया है एकiver डीशिमल नमबर ikenым किसाफ तसफिस्टम क्या होता है 10 इनिक 16 कि कितने नमबर सिस्टम आएंगे तैक के प। ढ़teen उसेश्वरों मैंस ज्यादा कुछ नहीं लिखना के लिखना इसमें 16 संख्या आती है कहां सकांता जीरो से 15 तक लेकिन लेकिन 9 के बाद हमारी संख्या रिपिटेट होती है जैसे 10 10 में क्या है 0 होना है इससे हमें confusion create होता है तो क्या लिखेंगे इसमें संख्या है 16 से 0 से 15 तक आती है यानिकि 0 से 9 और 10 से हम क्या लेंगे A B C D लेंगे 15 तक A से F तक होती है यह मेरा क्या हुआ डिफिनेशन हुआ नंबर सिस्टम 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 तक हुआ 10 11 12 13 14 15 यह हमारा 16 नंबर हुआ कितिना 16 है सब्सक्राइब देख रहा है यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर हिनिक रिपीट हो रहा है इस confusion को दूर करने के लिए हम क्या करेंगे इस 10 को A से नाम दे दिए 11 को B बारे कुषी 13 को D 14 को E 15 को F यहनिकि इस नंबर सिस्टम में क्या लिखेंगे 0 से 0 से 9 और A से F तक होती है जैसे मालेचे आपको नंबर सिस्टम दिए क्या दिए नंबर सिस्टम दिए यहारे दूर यानिकि 16 एक कैसे पहांचानेंगे ए रेडिक से 16 है यानिकि है रेडिक्स मेरा 16 है तो है लेकिन कैसे जानेंगे हैं हम इसको आठ करते सकते हैं इसलिए 11 है तो हम याति यह टू लिखेंगे 16 हम समझा जाएगे यह का मतलब यहारे यानिकि 16 नंबर के अंतरगत ए आएगा तेहीं हमारा क्या हुआ नंबर सिस्टम था और चार परकार का नंबर सिस्टम हम लोग पढ़ें हैं और डिफिनेशन यही लिखा जाता है इसमें रेडिक्स नंबर सिस्टम की डिजीट की संख्या को क्या होता है परदर्सित करता है आज हम बाधार गवर्चार बताएंगे और इसका बाधार सिस्टम डाकी का जिफान होगा तो हम क्या पढ़ेते पहला डेसिम्ल नंबर शिस्टम ग्डेसिमल नंब शिस्टम इसका बाइनरी नंबर सेख़नुटम इसके बाइफीर हेक्षिए डीसिमल नंफसिटम। पढ़े तोय करफे चान सिक्राइब देचितम नंबर को बतला यह तो मरा अगडिए नंबर को बाइरी नंител हरा बताल है है बाइनरी में बदल यह अब बताया डिसमल क्या होता है आप जान चुके हों है डेसिमल में दस संख्याय नम यह दस नमबर होंगे जीरो नव तक उसी को जांगे बाइनरी बदल ना जिसे लाइक दसमल में कोई संख्या है तीहत्तर यह 0 जो है। जीर। झाव नंबर है। भी संख्याने की साथी जीर। वन जीर। भी संख्या पर हमें क्या करना है। Conversion काइमा है, decimal to binary अमने संख्या कितना लिया मैंने संख्या लिया 37, this is decimal अगे फुच्छा है, binary में X का value, X का value, find करना है X का value क्या होगा binary में यहां तेकिए, । जाथ 2 कुल लगा है और X, X का value पुच्छा है यानिगे कि इसा बेस 2 है, यानिकि, binary में करना और दिया किस में है डेसिमल में बानेरी में करना आख दिसके लिए सिम्पल सा मेठर है जो आंक आपका दिया हैसे 30 उसको ऐसे लिख देजिए ऐसे लिख देजिए देखिए लास्ट में एक ट्रीक बताएंगे अब को अविच्छन नहीं होगा क्यों चारों कमा जन होगा आगे पढ़ेंगे तो अभी तो पहला है आगे और पढ़ेंगे आप्टल हेक्सा में तापको कन्फ्यूजन होगा लास्ट में एक ट्रीग बताएंगे केवल एक लाइन का ट्रीक रहेगा और आप जान चाहेंगे किस अधार को बदलना है ए तो फैर एजी है आगे पढ लाइशन, संतला मातितंस हो फाइशन, स्वेस आब लाइब क्याते से पाइशच कहर्यूंत गत्यूंति लेका और तो भाब द्रक ट्रील कर शेये करेंघेप Maiden फिर यहां यहां 0 लिखेंगे फिर डिखेंगे हुआ से रड Web करेंगे तो तो से डिभाइड करेंगे क्ता चार टी जीर ₤ फिर हम क्या करेंगे टू से डिवाइट करेंगे लिख वन बच्चा और यहां एक भागफल बन कईडी जीरो तब इस नंबर को लिखेंगे आंसर यही हमां राखें है आंसर लिखने समय ऐसे लिखा जाता है उपर से नीचे यानि कि ए हमारा क्याओ यह में यस भी हुआ और एक ए मेरा क्या है यह लेस भी हुआ ए मेरा क्याओ Q की दर लिखेंगे हैं तमबड हमेडर से ताइड रखेंग 19 तरह लिखें गैंड हमरा आंसर क्या होगा देखिएगा इमस्बर कितना यह वन कितना लीखेंगा वनी स्काइट जीरो जिरो जर बाद वनीरिसके सिशन क्यों गाहत है हां यवा नमबर हुआ और याद रखर इंगे जिर न में टूल सब्सक्राइब करेंगे यह हम तू से डिवाइड करेंगे और आपका एक क्रिश्चन आरता होगा यह लेस्वी क्या है तिसका इसका फूल फार्म होता है लिस्ट सिगनिफिकेंट बीट लिस्ट सिगनिफिकेंट फीट और यह में सब्सक्राइब करेंगे और अब चाहें तो इसे साल्प करना पड़ेगा इसको नोट कर लेजे अब को ऐसे साल्प करना पड़ेगा जाय गों आपकों इसए साल्प करना पड़ेगा ब्सक्राइब करके इतना बराबर इतना लगता हरा था आंसर कि होता ऊब शही ऑगा यह दिक अब भू और सही अब इसको स्वाघ इसे भी का सकते हैं शहीतन और फिर अगेन अठारे का भाग दो में करेंगे यहां नो यानिकी जीरो अज़ाइस को उपर बता देता है साथ दिख नहीं रहा होगा तो पर बताते हम भाग फर दो से अधरा अबिख करेंगे तो कहीं दो जो एक आएगा मेरा एक आब अब अचारे को यहां लिखिया है और दो फिंश करिये अर को यहाल के तो चार के थे fiction कित्ना वत गजर ये दोаете को यहां धुर और दुवर यह रिखा जाता एहरे ने स्वाइबू करिएmaag नहीं पंखिए अर्व म Вас डोवियागा एक पर लिकंगे नीचे से उपर क्योंिक दोदी तो धूत्व zooming यह साफ्टनीक तो यहिता। बस यही सिरूराइब अन्बर दे रहे हैं सिस्टम आप में इसका आंशरणीक बतायों, वहाँ सिस्टम इसका आंशर आप के तया हो क्या है वहाँ आप भी को चैंश सिस्टम नेरिग आ पा उजम करने तो बता है जाने है कि के मेरा सकताइस का हुआ है कि हुआ कि है फांड फांड अशनक्स फांड दव कि इस है यह सकावयलौ बताना है और अब एक हैड्यी क्ली में यह क्या क्यों नंबर करना बाकिक हम देखेंगे अब माली जै इतना मेरा एंसर आया था इतना इतना यह आया था अब यह आंसर सही है गलत हम कल देखेंगे इसको देखेंगे वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बता है समझ आया कि नहीं और फर्स्ट लेक्चर है और इसमें इलेक्टिकल इलेक्टानिक्स और सी एस के बच्चे बढ़ सकते हैं तो वस वीडियों बस इतना ही थैंक्यू सो मच नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें